आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The question is that हमारे पास एक डिटर्मिनेंट गिवन है। We have to expand it using Sarrus rule. Sarrus rule क्या होता है कि अगर हमारे पास ये कोई भी डिटर्मिनेंट होता है, for example A one, A two, A three, B one, B two, B three, C one, C two, C three, ठीक है, ये डिटर्मिनेंट है और इसे एक्सपेंड करना है। तो अगर हम लेते हैं अलोंग रो वन, ठीक है, अलोंग रो वन लेंगे तो पहले आएगा पहला एलिमेंट ए वन, फिर आएगा डिटर्मिनेंट ऑफ इसके जो कोरस्पॉन्डिंग, इस रो में नहीं, इस कॉलम में नहीं, इसके जो कोरस्पॉन्डिंग है इसका determinant, that is B two, B three, C two, C three, ठीक है। फिर आ जाएगा माइनस में ए टू, अब इस रो में नहीं, इस कॉलम में नहीं, ये दोनों, तो ये आ जाएगा B one, C one, B three, C three. Next आएगा ए थ्री, अब ए थ्री किसका डिटर्मिनेंट, इनका, तो B one, B two, C one, C two, ठीक है। इस तरह सिंपली एक्सपेंड करना होता है हमें। तो गिवन जो डिटर्मिनेंट है इसको करते हैं। गिवन क्या है हमारे पास, three two five nine minus one four two three minus five, ठीक है। इसको अगर एक्सपेंड करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री इंटू में डिटर्मिनेंट ऑफ दिस, इसका डिटर्मिनेंट, तो ये आ जाएगा हमारे पास माइनस वन इंटू में माइनस फाइव माइनस में थ्री इंटू में फोर, ठीक है। देन आएगा माइनस टू इंटू में यहाँ आ जाएगा नाइन इंटू में माइनस फाइव माइनस में टू इंटू में फोर प्लस में फाइव इंटू में नाइन इंटू में थ्री माइनस में माइनस वन इंटू में टू, ठीक है। तो ये इक्वल आ जाएगा हमारे पास थ्री इंटू में माइनस माइनस प्लस में फाइव, ठीक है, ये हो जाएगा माइनस में ट्वेल्व माइनस में two, nine into five forty five और यहाँ आ जाएगा माइनस फोर्टी फाइव और ये आ जाएगा माइनस में एट प्लस में five, nine into three twenty seven minus minus plus two, तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा three multiply minus seven, two multiply minus fifty three and plus में फाइव मल्टीप्लाई ट्वेंटी नाइन, तो ये इक्वल आ जाएगा माइनस ट्वेंटी वन प्लस में वन जीरो सिक्स प्लस में one forty five, that will be equal to two thirty. So the answer is equal to two thirty.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।